नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं Saptahik Rashifal की। 20 से लेकर 26 के मध्य में आपका यह सप्ताह कैसे बीतेगा हम आपको जानकारी देंगे। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आइए शुभारंभ करते हैं। आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं। तो आइए जानते हैं ये दीपावली का, धनतेरस का सप्ताह कैसा बीतेगा, आपका क्या शुभ क्या अशुभ होने वाला है और क्या उपाय हैं जिनसे दीपावली, धनतेरस और मंगलमय हो जाए। आइए शुभारंभ करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए, Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करिए। ये सप्ताह बहुत खुशियों भरा सप्ताह है। जानते हैं आपकी राशि क्या कहती है। तो आइए आपकी राशि से अब शुरुआत करेंगे। सिंह राशि की बात करते हैं तो आपका सप्ताह का जो आरंभ है उसी पहले दिन से ही आपकी आमदनी बढ़ने लगेगी, यानी पैसे आने की खुशियां मिलने लगेगी। सेहत अच्छी हो जाएगी, खुशी मिलेगी, आत्मविश्वास बढ़िया होगा, धैर्य बढ़िया होगा। कुछ छोटी मोटी हानि के बाद बड़ी सफलताएं भी मिल जाएंगी। आप खुद को प्रसन्न रखेंगे, ईश्वर को प्रसन्न रखेंगे, अपने परिवार को प्रसन्न रखेंगे, दुनिया आपके घर आएगी और गिफ्ट आएंगे, दो लोग आएंगे, मेहमान आएंगे। मेहमानों का आना यानी माँ लक्ष्मी का प्रसन्न होना है। नियमित रूप से व्यायाम करिएगा, दवाइयाँ वगैरह समय पे खाइएगा, कोई बीमारी है तो। दोस्तों, यारों, रिश्तेदारों के साथ में अच्छा समय बीतेगा। आप सप्ताह के मध्य में वो परिणाम नहीं पा पाएंगे जो आप पाना चाहते थे, लेकिन फिर भी निराश मत होइए, बहुत कुछ मिलेगा। आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो मत करिएगा। सप्ताह के शेष भाग में ऊर्जा प्राप्ति के लिए समय शुभ है। शारीरिक कमजोरी आपकी प्रगति में बाधा बन सकती है, तो अपनी सेहत का ध्यान रखिएगा। इस समय में मैं आपको सलाह दूंगा, आलस्य से बचे सिंह राशि वाले। 20 अक्टूबर की बात करें तो आज पूर्णता का दिन है। विद्यार्थी एकाग्रचित होकर अध्ययन करेंगे, व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा, खूब धन दौलत कमाने वाले हैं। नौकरी करते हैं तो आपके अधिकारी आपसे संतुष्ट रहेंगे। अविवाहित हैं तो आपके घर में रिश्ते की बात कोई लेकर आ सकता है, किसी मैट्रिमोनियल साइट से आपको रिश्ते की बात चल सकती है। जीवन साथी से आपके संबंध मधुर रहेंगे और आप एक दूसरे का पूरा सहयोग करेंगे। 21 अक्टूबर की बात करें तो आज सर्व-, सर्वश्रेष्ठ दिन रहेगा। निश्चित रूप से आप समाज में हर कदम पर आपको सफलता मिलेगी, मान सम्मान प्राप्त करेंगे, काम बढ़िया चलेगा, काम में मन लगेगा, व्यापारियों का व्यापार अच्छा रहेगा, दुकान पर भीड़ लगी रहेगी, सट्टेबाजी में भी निवेश करके लाभ कमा सकते हैं, आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर आपके लिए दिन खूबसूरत है। आप सभी महत्वपूर्ण, अ, चीजों पर निर्णय लेकर ही फैसला लेंगे। बहुत ही बढ़िया समय बना हुआ है। 22 अक्टूबर की बात करें तो आज आप परिवार में उत्सव जैसा माहौल देखेंगे, किसी सामाजिक गतिविधि में शामिल होंगे, आर्थिक पक्ष से संतुष्ट रहेंगे, आप अपने परिवार के लोगों के साथ प्रसन्न रहेंगे, आप अपनी वाणी से सभी का दिल जीत लेंगे। बाहर के फालतू के कार्यक्रम छोड़कर घर और परिवार के साथ वक्त बिताएंगे, खुशियां बांटेंगे। आपकी आंख में कोई समस्या आ सकती है, ध्यान रखिएगा। पारिवारिक कार्यों में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। 23 अक्टूबर की बात करें तो जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम करेंगे जो मुश्किल होंगे, छोटी मोटी यात्राएं करेंगे। आर्थिक स्थिति सामान्य है, बेहतर है। अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहिएगा।
इस समय कोई वाहन इत्यादि भी आप खरीद सकते हैं। आपके संबंध जीवन साथी से प्रेम पूर्वक रहेंगे, लेकिन किन्हीं छोटी छोटी बातों को लेकर नाराजगी भी चलती रहेगी। 24 अक्टूबर की बात करें तो आज कड़ा संघर्ष करेंगे, जिसके कारण आप तनाव और थकानग्रस्त हो सकते हैं। छोटे भाई बहनों का सहयोग आपके आत्मविश्वास को बढ़ाएगा। शॉपिंग पर जा सकते हैं। आज जो भी निर्णय लेंगे उसको लेने में काफी वक्त लगा सकते हैं। अपना धैर्य बनाए रखें, अपने जज्बातों पर काबू रखें। पैसा तो कड़ी मेहनत से आएगा। आज जीवन साथी के साथ रिश्ते मधुर रहेंगे। आपके बच्चे भी श्रेष्ठ परिणाम देने में सफल रहेंगे। बात करेंगे 25 अक्टूबर की, तो आज कड़ी मेहनत का दिन है। किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आपको कड़ा संघर्ष करना पड़ता है। आप अपनी हिम्मत से किए गए अथक प्रयासों से अपने कार्य में सफल होंगे। आपके छोटे भाई बहनों का साथ और सहयोग आपको प्राप्त होगा। आपको हर तरीके की सहायता मिलने वाली है। आप अपने बच्चों की तरफ से शुभ समाचार सुनेंगे। प्रेम करने वाले प्रेमी प्रेमिका के मन में शादी का विचार आ सकता है और कई तरीके के नए व्यापार के लिए आप इन्वेस्टमेंट करने की सोचेंगे, आइडियाज लेकर जाएंगे, लेकिन वास्तविकता में पैसा लगाना आपके लिए उतना शुभ नहीं रहेगा। 26 अक्टूबर की बात करें तो आप थकान और आलस के शिकार होंगे। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कठिन मेहनत कराएगा। आपको धन कठिन मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से रिश्ते मधुर बने रहेंगे। संतान की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होगा। विद्यार्थी अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल रहेंगे। तो ये था आपका आने वाले दिनों का हाल, दीपावली वाले सप्ताह का हाल। 90% शुभ परिणाम मिल रहे हैं। दो नंबर आपके लिए लकी है और आप इंजॉय करिए, ऐश करिए और इस सप्ताह को खुशियों से बनाइए। अब जानते हैं कि कुछ और उपाय जिससे ये सप्ताह हमेशा आपको रिजल्ट देता रहे और खुशनुमा खुशनुमा माहौल से आप लोग दीपावली को मनाएं और आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास रहे। तो आइए जानते हैं कौन से हैं वो खास उपाय। तो धनतेरस का दिन आएगा तो धनतेरस वाले दिन क्या करेंगे? परिवार में खुशियां पाने के लिए, आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए धनतेरस वाले दिन व्रत रखें और बाद में भगवान कुबेर, माँ लक्ष्मी की पूजा करें और माँ लक्ष्मी को गुलाब का इत्र अर्पित करें और अपना भाग्य देखेंगे धीरे धीरे चमक जाएगा। और इस दिन सोना, चांदी, खील वगैरह भी खरीद सकते हैं। सोना, चांदी, खीले, पीतल के बर्तन भी खरीद सकते हैं। इससे आपके घर में सुख और सौभाग्य आएगा। कांच के बर्तन, एल्युमिनियम के बर्तन, स्टील के बर्तन मत खरीदिएगा। सोना, चांदी, पीतल, कॉपर कुछ भी खरीद सकते हैं। इस दिन ये खरीदना शुभ रहता है। अब दीपावली वाले दिन आप और उपाय क्या करें? अगर आपको करोड़पति बनना है तो आप जल्दी अमीर बनना चाहते हैं तो आप क्या करें, आप दीपावली की शाम को बरगद के पेड़ की जो जटाएं लटाएं लटक रही होती है उनमें जाकर गांठ लगा दें और जब लाभ हो जाए, आपको कोई अचानक से बड़ा लाभ हो जाए तो उसके बाद उनको जाकर खोल दें।
अगर आप नौकरी करते हैं या व्यापारी हैं तो नौकरी में सैलरी बढ़वाना चाहते हैं या अपना व्यापार आगे बढ़ाना चाहते हैं तो दीपावली की शाम को साबुत उड़द, दही, सिंदूर किसी पीपल के पेड़ के नीचे, जड़ के नीचे रखें, वहां पर तेल का दीपक जलाएं और अपनी मनोकामना कहें। जल्द ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, सैलरी बढ़ जाएगी, आमदनी बढ़ जाएगी। समृद्धि पाने के लिए आप चाहते हैं कि आपके घर में खूब धन दौलत बना रहे, लक्ष्मी स्थिर रहे, लक्ष्मी टिके, तो दीपावली की रात को उल्लू की एक तस्वीर लीजिए, उसकी पूजा वगैरह करिए। पूजा करने के बाद उसको अपने लॉकर में रख दीजिए और फिर देखिए आपके घर में माँ लक्ष्मी हमेशा वास करेंगी। गोमती चक्र का भी एक उपाय आप कर सकते हैं। दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा करते समय या धनतेरस वाले दिन पूजा करते समय या दोनों दिन पूजा करते समय ग्यारह गोमती चक्र लें, जो दिया आप जलाते हैं उस दिए में डाल दें, प्रज्वलित कर दें दिया, और उसके बाद जब धनतेरस और दीपावली की पूजा समाप्त हो जाए तो उसके बाद उसको पी अच्छी तरीके से साफ करके पीले कपड़े में लपेट कर अपनी लॉकर में रख लें, अपनी तिजोरी में रख लें। आप देखेंगे आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं रहेगी। और माँ लक्ष्मी को खुश करने के लिए आप क्या करें, चांदी की कोई कटोरी लें या कुछ भी चांदी का बर्तन लें, उसमें कपूर जलाएं और माता जी की आरती करें, पूजा करें और बा, बाद में आप देखेंगे कि आपके घर में सुख और समृद्धि आएगी, हर काम में आप सफल रहेंगे। यानी कि चांदी की कटोरी में कपूर को जलाकर उनकी पूजा करनी है। तो ये तो कुछ उपाय हैं जिनको आप दीपावली धनतेरस वाले दिन कर सकते हैं और इनको करने से आपको बहुत लाभ होगा। अपराजिता के फूल भी माँ लक्ष्मी को चढ़ाने से माँ लक्ष्मी बहुत खुश होती हैं। दीपावली की पूजन में आप लोग छप्पन भोग मंगाते हैं, ये मिठाई मंगाई, वो मिठाई मंगाई। आपको मैं बता देता हूँ, आप घर में केसर वाली खीर बनाइए, दूध की खीर बनाइए, साथ में उसमें मखाने डालिए और माँ को अर्पित करिए। वही शुद्ध चीज माँ को अर्पित करिए। बाजार की मिठाई में क्या मिला है क्या नहीं मिला नहीं पता आपको, लेकिन ये शुद्ध जो दूध से बनी हुई चीज़ आप घर पे बनाएंगे उसमें प्योरिटी रहेगी और उसमें आपकी मेहनत भी लगेगी, आपका प्यार भी होगा, ईश्वर के प्रति सम्मान भी होगा। तो केसर वाली खीर बनाइए, उसमें मखाने डालिए, माता जी को भोग लगाइए। धनतेरस वाले दिन भी बनाइए, दीपावली वाले दिन भी बनाइए, खुद भी खाइए और प्रसाद के रूप में और लोगों को भी खिलाइए, आपका कल्याण होता चला जाएगा। इसके साथ साथ दीपावली में जब हम फल रखते हैं माँ लक्ष्मी के सामने, माँ लक्ष्मी के सामने आप जैसे जो सीजनल फ्रूट्स आते हैं आजकल में, केला तो देखिए मिल जाएगा आपको, सिंघाड़े आपको मिल जाएंगे, ये भी बहुत अच्छा फल है, और इसके साथ में आ, सेब मिल जाएगा आपको, और इसके साथ में अनार जरूर रखिएगा। अनार, अनार जो लाल वाला होता है, अनार जरूर रखिएगा। चार हो गए, पांचवा फल और भी कोई एक फल होगा उसको भी रख लीजिएगा, लेकिन अनार और केला जरूर होना चाहिए, इससे भी आप ईश्वर बहुत खुश होते हैं। तो दीपावली धनतेरस की पूजा में ये कुछ उपाय बता दिए अमीर बनने के, सैलरी बढ़ाने के और आगे बढ़ने के, और तिजोरी खाली कभी ना रहे उसके भी उपाय बता दिए, परिवार में सुख शांति रहे उसके भी उपाय बता दिए। इन उपायों को करके आप तरक्की पा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपका 2023 अच्छा बीते तो उसके लिए अपनी जन्म कुंडली बनवाएं और जानें कि जन्म 2023 कैसा बीतेगा। दिए गए नंबरों पर संपर्क करके और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें। आपकी दीपावली मंगलमय हो। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये जो गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष आप देख रहे हैं, ये गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष कोई सामान्य रुद्राक्ष नहीं है, ये ओरिजिनल नेपाली रुद्राक्ष हैं। ये गणेश जी हैं, इसमें भगवान विष्णु का आशीर्वाद है। दूसरा, ये सप्तमुखी महालक्ष्मी रुद्राक्ष है, इसमें सात देवियों का आशीर्वाद है, एक नहीं सात देवियों का। तो सात देवियां जब आप पर प्रसन्न होंगी, और धन के देवता कौन है? धन के देवता हैं, धन के देवता हैं कुबेर कह लें आप, धन के देवता कुबेर को ज्यादातर मानते हैं, या धन की देवी माँ लक्ष्मी है, या आप कहें कि धन को देने वाले ग्रह कौन से हैं, वो है जुपिटर, यानी कि देवगुरु बृहस्पति। तो माँ लक्ष्मी का भी आशीर्वाद है, जुपिटर का भी आशीर्वाद है, कुबेर देवता का भी आशीर्वाद है। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया चीज रहेगी। जब आप इसकी पूजा करेंगे तो आपके घर में सुख समृद्धि आएगी। इसके साथ साथ इसमें स्फटिक का श्रीयंत्र है। जिस घर में स्फटिक का श्रीयंत्र होता है वहां पे माँ लक्ष्मी दौड़ी चली जाती है। भगवान विष्णु का वास होता है। जहां जहां पर, जिसे आप कहते हैं ना, जहां पर खुशबू होगी, जहां पर खुशहाली होगी, जहां पर भगवान विष्णु का वास होगा, वहां पर माँ लक्ष्मी अपने आप चली आएंगी। वो देखेंगी कहाँ पर स्फटिक का श्रीयंत्र है, कहाँ पर गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष है जिसकी मेरा भक्त पूजा कर रहा है, मुझे उसी घर में बसना है क्योंकि वो उन्हें प्रिय है। और ये शुद्ध चांदी में मढ़े हुए हैं। मैं आपसे सिर्फ इतना कहूंगा, अगर इस दीपावली में आप इनकी पूजा करते हैं, इनको अपने घर की तिजोरी में रखते हैं, आपकी तिजोरी कभी खाली नहीं हो सकती, कभी खाली नहीं होगी। और कैसे पूजा करनी है, इनको क्या करना है, सब जानकारी मैं आपको दूंगा। इस दीपावली गणेश लक्ष्मी रुद्राक्ष और स्फटिक के श्रीयंत्र और इसके साथ में मिलने वाले उपहारों को मंगाइए और अपनी दीपावली को शानदार बनाइए। एल फिफ्टी वन कोड है, तीन हजार छह सौ रुपए इसकी कीमत है। अभी ऑर्डर करें और अपनी दीपावली को खुशनुमा बनाएं। नमस्कार।